Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम बनाएंगे रेस्टोरेंट जैसी मिनी Punjabi thali, जिसमें हम Chole, जीरा राइस और भटूरा बनाने वाले हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इसी के साथ मैंने चैनल पर और भी Punjabi thali और Gujarati Thali की Recipe शेयर की है, जिसके वीडियो की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो वहां से आपको और Recipe देखने को मिलेगी। सबसे पहले हम भटूरा बनाने के लिए आटा लगा देंगे। तो एक बर्तन में 500 ग्राम मैदा लेना है। मैदा को इस्तेमाल करने से पहले छान लेना है। इसमें हम 3 चम्मच सूजी डालेंगे। यहाँ पर आप बारीक वाली या मोटी कोई भी सूजी ले सकते हैं। इसमें स्वाद अनुसार नमक डालें। इसी के साथ 1 चम्मच एक्टिव ड्राई यीस्ट डालेंगे, जो इस तरह से पाउडर फॉर्म में आती है। अगर आप ड्राई यीस्ट का इस्तेमाल करते हैं तो उसे पहले एक्टिवेट कर लेना है, उसके बाद ही आपको उसे आटे में डालना है। पहले इन सारी चीजों को चम्मच से मिक्स कर ले। ये सारी चीजें अच्छी तरह से मिक्स हो गई है, तो अभी इसमें मोयन नहीं डालना है। अभी हम इसमें पानी डालते जाएंगे और इसका मीडियम सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप यीस्ट नहीं खाते तो बिना इसका इस्तेमाल किए भी भटूरा कैसे बनाना है उसकी Recipe मैंने पहले ही शेयर की है, तो वहां से आप वो Recipe देख सकते हैं। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाए और रोटी से थोड़ा सख्त और पराठे से थोड़ा सॉफ्ट वैसा आटा लगाकर तैयार कर दे। इस तरह से आटा लग जाए उसके बाद एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल इस तरह से आखिर में ही डालना है। फिर तेल के साथ आटे को अच्छी तरह से मसल के चिकना कर लेना है। तो भटूरा के लिए आटा लग गया है। इसे कवर करके आधे से 1 घंटे के लिए रहने देना है। अगर आप इसे 2 से 3 घंटा भी रहने देना चाहते हो तो भी रख सकते हो। अब जीरा राइस बनाने के लिए 1 कटोरी चावल लिया है, जो बासमती चावल आता है वो इस्तेमाल करना है। इसे हम एक बॉल में निकाल लेंगे। जब भी आप जीरा राइस, बिरयानी या पुलाव बनाएं तो हो सके तो पुराने जो बासमती चावल आते हैं उसी का इस्तेमाल करें, ताकि उसका दाना एकदम लंबा और खिला-खिला बने। चावल को 2 बार पानी से अच्छी तरह से धो लेना है। फिर इसमें पानी डालकर इसे आधा घंटा भिगो के रखना है। जब तक चावल भिगता है हम सब्जी बना लेंगे। अब हम सब्जी बनाने के लिए एक मसाला तैयार करेंगे। तो एक कटोरी ले ले और उसमें 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालें। आप जो भी लाल मिर्च पाउडर कुकिंग में इस्तेमाल करते हैं वो ले सकते हैं। इसी के साथ 1 चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालें। काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का तीखापन कम होता है और इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। आधा चम्मच हल्दी डालें, स्वाद अनुसार नमक।
थोड़ा काला नमक डालेंगे। काला नमक डालने से सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, तो आप ये जरूर ऐड करें। एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच Chole masala. अगर आपके पास Chole masala नहीं है तो आप इसके बदले किचन किंग मसाला भी ले सकते हैं। एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर, एक चौथाई चम्मच अनारदाना पाउडर डालेंगे। अब इन सारी चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये मसाला हम तड़के में इस्तेमाल करने वाले हैं, इसलिए अगर आप तड़के में एक के बाद एक मसाला डालोगे तो कई बार मसाला जलने का चांस रहता है। तो पहले इन सारे सूखे मसाले को कटोरी में मिक्स कर लेना है और फिर आप इसे तड़के में ऐड करोगे तो वो बहुत ही अच्छी तरह से तड़के में मिक्स हो जाएगा। तो ये हमारा सूखा मसाला रेडी है। अब सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई में चार चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रखें। तेल जब गरम हो जाए तब उसमें आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच जीरा डालकर गैस की आंच धीमी कर दे। इसमें दो सूखी लाल मिर्च और तेज पत्ता डाले। फिर जो मसाला हमने तैयार किया है वो इसमें ऐड कर देंगे। मसाले को तेल के साथ थोड़ा भून लेना है। जब मसाला थोड़ा भुन जाए उसके बाद इसमें दो चम्मच जितना पानी डालेंगे। मसाला जले ना, उस बात का आप खास ध्यान रखें। पानी डालने के बाद मसाले को हम थोड़ा कुक कर लेंगे। जब मसाले में से तेल इस तरह से ऊपर आ जाए तब इसमें एक बड़ी साइज का टमाटर कद्दूकस करके डालें। आप टमाटर की प्यूरी भी डाल सकते हैं और टमाटर को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। थोड़ी देर के बाद जब मसाले और टमाटर अच्छी तरह से पक जाए और ग्रेवी में इस तरह से तेल ऊपर आ जाए तब हम इसमें उबले हुए चने डालेंगे। जो चने हमने बॉईल किए हैं उसमें से तीन चम्मच जितने चने हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। इसे हम मैशर से या कांटे की मदद से मैश करके आगे इस्तेमाल करेंगे। तो अभी हम इसे साइड में रख देंगे। चने को ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और जब चने ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पर हम पानी को हल्का गुनगुना गर्म करके इस्तेमाल करेंगे ताकि सब्जी का टेम्परेचर मेंटेन रहे। तो यहाँ पर अराउंड एक से डेढ़ कटोरी जितना पानी इस्तेमाल किया है। पानी मिक्स हो जाए उसके बाद इसके ऊपर ढक्कन लगा दे और सब्जी को मीडियम आंच पर थोड़ी देर के लिए पकने दे। थोड़ी देर के बाद ढक्कन हटा दे और जो चने हमने साइड में निकाल के रखे थे उसे कांटे की मदद से या मैशर से मैश करके इसमें ऐड करना है। इस तरह से चने को मैश करके इसमें ऐड करने से हमें चने की ग्रेवी को गाढ़ा बनाने के लिए इसमें कॉर्नफ्लावर, बेसन कुछ भी डालने की जरूरत नहीं होती है। तो जो मैश किए हुए चने थे वो भी ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। फिर से इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे। एक से दो मिनट के बाद इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी का पाउडर डालें। कसूरी मेथी को हाथ से मसल के ऐड करना है। अब इसे खुला ही पकने देंगे। थोड़ी देर के बाद इस तरह से लंबी कट की हुई अदरक डालें। इसी के साथ लंबी कट की हुई हरी मिर्च डालनी है।
थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डाले और सब्जी को मिक्स करके ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो तब तक पकने देना है। अब हम जीरा राइस बनाएंगे तो जीरा राइस डायरेक्ट कढ़ाई में ही हम बनाएंगे। तो कोई हैवी बॉटम की कढ़ाई लेनी है और उसमें एक से दो छोटे चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रखें। तेल जब गरम हो जाए तब इसमें दो चम्मच जीरा डाले। जीरा चटक जाए तब गैस की आंच धीमी कर दे और इसमें एक कटी हुई हरी मिर्च डाले। फिर जो कटोरी से हमने चावल का मेजरमेंट लिया हो उसी कटोरी से हमें पौना दो कटोरी पानी इसमें ऐड करना है। पानी के साथ ही स्वाद अनुसार नमक ऐड करें। पानी जब इस तरह से उबलना शुरू हो जाए तब जो चावल हमने भिगा कर रखा था उसका पानी हटा देना है और भिगाए हुए चावल इसमें ऐड करने हैं। चावल को पानी के साथ हल्के हाथ से मिक्स कर ले। फिर इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर कुक करना है। थोड़ी देर के बाद जब आप देखोगे तो इसके ऊपर पानी बिल्कुल भी नहीं होगा। अब गैस की आंच धीमी कर दे और इसे ढककर अराउंड दो से तीन मिनट तक पकने दे। दो मिनट के बाद अब हम इसे चेक कर लेंगे। तो अब ये चावल अच्छी तरह से पक गया है, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है। तो अब हम इसे खुला ही दो से तीन मिनट के लिए रहने देंगे ताकि चावल एकदम खिला खिला हो जाए। अब जो भटूरा का आटा हमने लगा कर रखा था उसे भी इस्तेमाल करने से पहले थोड़ा मसल लेना है। फिर जो भी साइज के आप भटूरे बनाना चाहो उस हिसाब से इसमें से लोया बनाए। अब सूखा मैदा लेना है और उससे इसका डस्टिंग करके फिर इसमें से भटूरा बेलना है। भटूरे को हमें मीडियम थिक रखना है। अब इसे गरम तेल में फ्राई कर लेंगे। तेल अच्छा गरम हो उसके बाद ही भटूरा इसमें डाले। भटूरे के ऊपर इस तरह से गरम तेल डालते जाना है। थोड़ी देर के बाद इसे पलटा दे और फिर से इसके ऊपर गरम तेल डालेंगे। इस तरह से भटूरा फूल जाए उसके बाद इसे पलटा देंगे। तो आप मेजरमेंट का और छोटी-छोटी टिप्स का ध्यान रखोगे तो आपका भी भटूरा एकदम परफेक्ट बनेगा। इसे हमें लाइट ब्राउन कलर का फ्राई करना है। इस तरह से भटूरा फ्राई हो जाए उसके बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे फ्राई कर लेंगे। अब इसके साथ सर्व करने के लिए हम हरी मिर्च को फ्राई करेंगे। तो हरी मिर्च को साइड से एक कट कर देना है और फिर इस तरह से उसे झारे में रखकर हमें फ्राई करना है। मिर्ची फ्राई हो गई है, इसे हम बाहर निकाल लेंगे। अब सर्विंग के लिए हम पापड़ को भी फ्राई कर लेंगे। अब हम सर्विंग रेडी कर देंगे। तो सबसे पहले मावे के गुलाब जामुन सर्व करेंगे। मावे के गुलाब जामुन घर पर किस तरह से बनाने हैं उसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दिया है। अब जो Chole की सब्जी हमने बनाई वो सर्व करेंगे। इसके साथ जीरा राइस सर्व कर देंगे। Chole के साथ जीरा राइस बहुत ही अच्छा लगता है, तो इसके साथ आपको दाल फ्राई बनाने की जरूरत नहीं होती है।
जो मिर्ची हमने फ्राई की वो सर्व करेंगे और फिर भटूरा इसके साथ रख देंगे। और इसके साथ मैंने मसाला छाछ, पापड़ और जो मिक्स अचार आता है वो सर्व किया है। तो आप भी इस तरह से त्योहार में ये Punjabi thali बनाकर ज़रूर ट्राई करें। आपके घर में सभी को ये बहुत ही पसंद आएगी। उम्मीद है आपको मेरी आज की Recipe पसंद आई होगी। इसी तरह की और Recipe सीखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें।